पत्रकारों से सूत्र पूछने का Police और Court को कोई अधिकार नहीं है। जी हां, ये फैसला Supreme Court से एक बार फिर से निकल कर सामने आया है। सूत्रों के हवाले से खबर लिखने वाले पत्रकारों के लिए काफी अच्छी खबर है। Supreme Court ने एक बार फिर से Police विभाग और प्रशासनिक अधिकारियों पर जमकर निशाना साधा है। जी हां, Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ की बेंच ने Police को भारतीय संविधान के आर्टिकल 19 और 22 की याद दिलाई है। चीफ जस्टिस ने कहा है कि पत्रकारों के मौलिक अधिकारों की स्वतंत्रता के खिलाफ Police किसी भी पत्रकार से उनकी खबरों के लिए सूत्र नहीं पूछ सकती है। यहां तक कि Court भी उन्हें ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है। जी हाँ, चीफ जस्टिस ने कहा है कि आजकल ये देखने को मिल रहा है कि बिना किसी ठोस सबूत और बिना जांच के पत्रकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा लिए जाते हैं। श्रेष्ठ बनने के चक्कर में Police पत्रकारों की स्वतंत्रता का हनन कर रही है। आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से चलने वाली खबर के कई मामले Court में जा चुके हैं। Court ने पत्रकारों से खबरों के सूत्र बताने का आदेश भी दे चुके हैं, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने इस फैसले के बाद मीडिया जगत में उत्साह है। जानकारी के लिए बता दें कि हमारे देश में किसी विशेष कानून के जरिए पत्रकारों को अधिकार हासिल नहीं है। जी हाँ, पत्रकारों के लिए अभिव्यक्ति की आज़ादी का अधिकार बाकी नागरिकों के तरह संविधान के अनुच्छेद 19(1) ए के अंतर्गत ही मिले हुए हैं। पत्रकारों को अपने सूत्र को गोपनीय रखने का अधिकार press council of India act 1978 के तहत मिला हुआ है। इसमें 15(2 सेक्शन में साफ तौर पर लिखा हुआ है कि किसी भी पत्रकार को खबरों की सूत्र की जानकारी के लिए कोई बाध्य नहीं कर सकता है, लेकिन प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के नियम कानून Court में लागू नहीं होते हैं। इसके आधार पर Court में किसी तरह की छूट की मांग नहीं की जा सकती है। तो ऐसे में पत्रकारों के लिए ये काफी काम की और अच्छी खबर है, क्योंकि Supreme Court ने एक बार फिर से फैसला सुना दिया है। फैसला ये है कि पत्रकारों से सूत्र के बारे में पूछने का अधिकार किसी भी Police या Court को बिल्कुल भी नहीं है। जी हाँ, खबर लिखते लिखने जाने पर कि सूत्रों के हवाले से ये जानकारी आई है तो उस सूत्र के बारे में कोई भी पत्रकारों से नहीं पूछ सकता है, ना कोई Police प्रशासनिक से का इंसान पत्रकारों से पूछ सकता है और ना ही Court उनसे उनके सूत्रों के बारे में पूछ सकता है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC24 पर।